So hey guys, welcome back to another video of crypto series. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bitcoin के बारे में और बात करने वाले हैं मार्केट के बारे में कि काफ़ी ज़्यादा दोबारा डंप आ चुका है। इसके पीछे का रीजंस बताएंगे और बताएंगे कि क्या क्या क्रूशियल बनता है, क्या हम क्रूशियल अभी पॉइंट्स एग्जीक्यूट कर सकते हैं प्रॉफिट्स के लिए। तो please make sure to subscribe this channel, hit the bell icon for upcoming videos and please watch latest videos. काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आ रहे हैं अब एंड काफ़ी ज़्यादा सही अभी प्रिडिक्शन वगैरह भी जाने लगी है, तो please make sure to subscribe this channel. तो पहले हम बात कर लेते हैं मार्केट के बारे में कि क्या चल रहा है मार्केट में। तो पहले देखें तो काफ़ी ज़्यादा अभी कॉइन्स डिप में है, काफ़ी ज़्यादा क्रैश करी पड़ी है मार्केट। इसके पीछे का मेजर रीज़न लिक्विडिटी है। काफ़ी बार लिक्विडेट होती है मार्केट एंड अभी आपको दिख रहा होगा काफ़ी ज़्यादा रेड हो चुका है। एंड जो ये टोकन्स है, गेमिंग टोकन्स हो गए या कुछ इन टॉप 200, ये अभी टॉप 200 की बात है, अगर हम टॉप 100 में जाए मेन मेन कॉइन्स आपको दिखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा डंप किए पड़े अच्छे अच्छे कॉइन्स। कुसामा मैंने आपको पहले बोला था ग्रैब अप करने के लिए, बट ये अभी हो सकता है कि नीचे आए बिकॉज अभी पैराचेन ऑक्शन की कोई न्यूज़ है नहीं। तो काफ़ी ज़्यादा मार्केट अभी वॉलेटाइल लग रही है, मार्केट से अभी दूर रहे तो अच्छा है। काफ़ी ज़्यादा डी, डीप में मिल रहा है सब कुछ। लूपरिंग अभी काफ़ी अच्छा बन सकता है, हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूशन काफ़ी अच्छा बन सकता है लूपरिंग के लिए। बात कर ले हम बीटीसी के बारे में, bitcoin के बारे में, तो bitcoin अभी काफ़ी ज़्यादा अनस्टेबल लग रहा है, काफ़ी वॉलेटाइल हुई पड़ी है मार्केट, जैसे आपको पहले वीडियोस में बताया था। मे बी ये यहाँ से हो सकता है कि ये यहाँ से एग्जीक्यूट करे ये वाला पॉइंट ट्रेंड लाइन दोबारा एक बार टच करे एंड देन बहुत बड़ा पंप ले। इस बार literally I am hoping for a good pump because काफ़ी ज़्यादा अभी वॉलेटाइल हो चुकी है मार्केट, डंप करेक्शन वगैरह काफ़ी ज़्यादा मार्केट में आ चुके हैं। तो I am hoping a big pump this time. अभी मैकडी लाइन भी, आरएसआई इंडेक्स भी काफ़ी ज़्यादा बेरिश हो चुका है एंड इसी के चलते bitcoin भी अभी काफ़ी नीचे जा चुका है। पिछले एक दिन में काफ़ी अच्छा पंप लिया था, आप यहाँ पे देख सकते हैं, बट फिर दोबारा नीचे जा चुका है। तो अकॉर्डिंग टू मी ये ट्रिपल बॉटम फॉर्म कर रहा है। ट्रिपल बॉटम का भी अभी आपको मतलब बताऊंगा कि क्या होता है ट्रिपल बॉटम का मतलब। एंड देखा जाए तो अभी bitcoin की क्लोजिंग आई एम होपिंग इसके ऊपर ही रहे तो अच्छा है, बिकॉज इसके ऊपर रहेगी तो काफ़ी ज़्यादा बुलिश बनता है। एंड ये एक विक ही हो, I am hoping. So I am hoping कि इसके बाद काफ़ी अच्छा पंप आ सकता है bitcoin में, बिकॉज bitcoin काफ़ी ज़्यादा पिछले कुछ टाइम से करेक्शन मोड पे है एंड ये लिक्विडेट कराया गया है लॉन्ग एंड शॉर्ट पोजीशंस को। एक बार लॉन्ग एंड शॉर्ट पोजीशन भी देख लेते हैं।
Because long and short position भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है bitcoin की मार्केट में, जैसे आपको पहले वाली वीडियोस में ही बताया है। ये देखिए अभी काफ़ी ज़्यादा एक्सचेंजेस पे बंदे शॉर्ट होए पड़े हैं। इससे पहले बंदे लॉन्ग होए पड़े थे, फिफ्टी थाउजेंड को जब क्रॉस किया था तो उसके लिए लिक्विडेट होती है मार्केट। लिक्विडेशन काफ़ी ज़्यादा चलती रहती है। एक बार आपको ट्रिपल बॉटम भी एक बार बता देते हैं कि क्या रोल प्ले करता है triple bottom. <clears throat> So triple bottom एक तरह से ये फॉर्मेशन होती है कि तीन बारी ऐसे बिल्कुल एग्जैक्ट इसी एग्जीक्यूशन में ऑर्डर हो। सो बेसिकली ट्रिपल बॉटम एक बुलिश सिग्नल होता है क्रिप्टो मार्केट या किसी भी मार्केट के लिए। The triple bottom is bullish reversal pattern that occurs at the end of downtrend. तो ये अब ट्रिपल बॉटम पूरा कंप्लीट फॉर्म हो चुका है and I am hoping a good pump this time because triple bottom एक बहुत ही अच्छा बुलिश सिग्नल माना जाता है पहले भी। एंड इसके बाद बात कर लेते हैं एक बार क्विक के बारे में। अभी अभी क्विक लिस्टेड हुआ है wazirx के प्लेटफॉर्म पे एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा पंप कर चुका है quick token. तो क्या है बेसिकली इसका फंडामेंटल कुछ ज़्यादा बेसिकली बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली अच्छा तो नहीं है, बट काफ़ी ज़्यादा पंप कर चुका है लिस्टिंग की वजह से। लिस्टिंग गेन काफ़ी ज़्यादा अभी हो चुका है। एंड अगर आपको बाय करना है या you are hoping to buy, so you can enter in it, because मैं तो सजेस्ट नहीं करता फोमो बाइंग के लिए, बट काफ़ी अच्छी डील भी हो सकती है आप लोगों के लिए। अभी इन इसने यहाँ पे टू फिफ-, थ्री फिफ्टी फोर से थ्री फिफ्टी तक का बेस बना लिया है, बेस काफ़ी स्ट्रॉन्ग बना लिया है, अपना पोजीशन काफ़ी अच्छी बना ली है। ये अभी फिफ्टीन आवर के चार्ट, फिफ्टीन मिनट के चार्ट पे दिखा रहा हूँ। वन आवर के चार्ट पे देखे जाए तो वन आवर के चार्ट पे भी अभी ये यहाँ से रिवर्सल ले सकता है। काफ़ी ज़्यादा सही पॉइंट लग रहा है अभी। अगर ये यहाँ से डाउन ट्रेंड में चला जाता है तो you can wait till two eighty dollars, काफ़ी अच्छी डील हो सकती है। एंड ये काफ़ी जल्दी यहाँ से पंप भी मार सकता है बिकॉज टेस्टिंग दोबारा होगी एंड उप-, दोबारा ऊपर से यहाँ तक मिनिमम जाएगा ही जाएगा, फोर फिफ्टी डॉलर्स तक मिनिमम जाएगा, देन दोबारा ये नीचे आएगा ई एम आई लाइन पे। So you can grab this deal अगर किसी को फोमो बाइंग करनी है या किसी को quick token अच्छा लगता है, so you can buy this. This is not my personal advice, this is just an advice based on technical analysis. और bitcoin के बारे में बात करें तो bitcoin की क्लोजिंग अभी इस लाइन से ऊपर चाहिए फोर आवर के चार्ट में, and I am hoping a good pump on this because triple bottom form हो चुका है।
So I hope you like this video and the update. जो भी मेनली टोकन्स होंगे, अभी आप पिछली वीडियोस देख सकते हैं कि ये ये टोकन अभी बाय कर सकते हैं एंड काफ़ी सही प्राइस पे आपको मिल रहा है। So you can buy these tokens. And इसके बाद भी जो हमने वीडियोस डाली हुई है वो भी जैसे टेलर हो गया, टेलर टी आर बी आने वाले टाइम में बहुत अच्छा पंप कर सकता है। फाइल कॉइन और हीलियम के बारे में मैंने आपको बताया ही है। wazirx का जो अपकमिंग इवेंट है वो भी परफॉर्म कर सकता है। कुसामा का जो इंडिकेशन दिया था बिल्कुल सही एग्जीक्यूट हो रहा है order. So you can take all these deals and grab good profits in coming months. So please make sure to subscribe this channel, hit the bell icon and wait for upcoming videos. And thank you for watching this video.